Hi welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे Unit Digit Method से कैसे फाइंड करते हैं Cube Root. ठीक है, कैसे फाइंड करते हैं cube root unit digit method से। तो ध्यान समझिएगा, ये मेथड जो है फास्ट मेथड में गिना जाता है क्योंकि इससे आप दो ही स्टेप में फाइंड कर सकते हैं Cube Root. तो चलिए बताते हैं आपको तुरंत कि कौन सा वो टू स्टेप है जिससे कि आप तुरंत फाइंड कर लेंगे Cube Root किसी भी नंबर का। स्टेप नंबर वन, ओके, तो स्टेप नंबर वन ये है कि यदि आपका कोई नंबर रहता है, यदि आपको निकालना है Cube Root किसी नंबर का और उस नंबर में कुछ डिजिट्स हैं, one two three four, let suppose four digits हैं उसमें, ठीक है, कोई नंबर है, तो सबसे पहले करते क्या है हम कि जो यूनिट्स प्लेस का जो डिजिट है उसको देखते हैं हम, ठीक है, यूनिट्स प्लेस का डिजिट हम देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, और यदि यूनिट्स प्लेस पर जो भी नंबर रहती है उसके हिसाब से हम फाइंड कर लेते हैं कि जो इसका Cube Root आएगा उसका यूनिट डिजिट क्या होगा। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर यूनिट डिजिट को देख करके ही हम पता कर लेंगे कि जो Cube Root इस नंबर का आएगा उसका यूनिट डिजिट क्या होगा, हम ये फाइंड कर लेंगे। मतलब यहाँ पे जो नंबर होगी वो हम फाइंड कर लेंगे केवल यहाँ पर देख करके, मतलब यूनिट डिजिट को देख करके हम फाइंड कर सकते हैं आंसर का यूनिट डिजिट। अच्छा, ये कैसे फाइंड करेंगे, right, this may be your question. तो लेट अस सी, हम देखते हैं कि जीरो से लेकर के, मीन्स वन से लेकर के और फिफ्टी तक के बीच में या हंड्रेड तक, हंड्रेड तक के क्यूब के जब क्यूब निकालते हैं तो एक्चुअली यूनिट डिजिट चेंज होता है क्या? यदि चेंज होता है तो क्या आता है? क्या सेम नंबर आती है हमेशा किसी भी नंबर में? मतलब कहने का ये है कि इलेवन का क्यूब करेंगे तो क्या वही आएगा यूनिट डिजिट पर जो हम ट्वेंटी वन का करेंगे या थर्टी वन का करेंगे या forty one, fifty one, sixty one, seventy one, ठीक है। तो let us see and observe, ये पहला स्टेप है। तो यहाँ देखेंगे आप, देखिए वन क्यूब करने पर वन आ रहा है, यहाँ देखिए इलेवन क्यूब करने पर वन आ रहा है यूनिट डिजिट। केवल आपको चेक करना है यूनिट डिजिट, क्योंकि हम लोग स्टेप वन में फाइंड करते हैं केवल यूनिट डिजिट को, ठीक है। वन आ रहा है, वन आ रहा है, यहाँ पे देखिए वन आ रहा है। यदि हम ट्वेंटी वन का क्यूब करते हैं तो थर्टी वन का क्यूब कर रहे हैं तब भी यहाँ पे वन आ रहा है, फोर्टी वन का क्यूब करने पर भी वन है। क्यों वन है? क्योंकि यहाँ पर देखिए फोर्टी वन में वन है यहाँ पर। और एक बात यहाँ समझ लीजिए, यहाँ पर जब इलेवन क्यूब इजक्वल टू इतना लिखा गया है, इसका मतलब यही है कि यदि आप Cube Root निकालेंगे इसका, इसका Cube Root निकालेंगे तो क्या आएगा, इलेवन आएगा, ठीक है। ये तो क्लियर होगा आपको। मतलब क्यूब जब लिखा गया रहता है तो इसमें जो ये वाली नंबर होती है इसका Cube Root निकालने पर जो ये बेस होता है वही मिलता है।
है कि नहीं? ओके तो यहीं से मतलब Cube Root भी दिया हुआ है। इलेवन इसका क्या है? Cube Root है। यहाँ nine thousand two hundred sixty one का Cube Root क्या है? ट्वेंटी वन है। तो ये मतलब यहाँ पर ये भी क्लियर होगा आपको। चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एट है तो यहाँ पे टू होना ही चाहिए एकदम हमेशा। देखिए यहाँ पर एट है क्योंकि टू का क्यूब करने पर एट आता है, तो हमेशा एकदम याद कर लीजिए कि टू का क्यूब करने पर एट आता है, इसलिए जिस नंबर में यदि एट रहेगा तो वो हमेशा समझिए कि आंसर में जो Cube Root निकालेंगे उसका, तो हमेशा यूनिट डिजिट पर क्या मिलेगा? टू मिलेगा, डेफिनेटली हमेशा टू मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए एट है, एट है तो क्या मिला यूनिट डिजिट पर? टू मिला। ठीक वैसे यहाँ पर एट है तो यूनिट डिजिट पर क्या मिलेगा? टू मिलेगा। देखिए यहाँ पर थ्री का क्यूब करने पर क्या मिलता है? सेवन। इसका मतलब कि किसी नंबर का यदि हम निकालते हैं Cube Root और उसके, उसके जो यूनिट डिजिट पर आता है सेवन, तो इसका मतलब समझ लीजिए कि जो आंसर आएगा उसका यूनिट डिजिट क्या होगा? थ्री होगा। जैसे यहाँ पर देखिए थर्टीन में भी क्यूब करने पर क्या आ रहा था, क्या आ रहा है? सेवन आ रहा है। तो जब सेवन आ रहा है यूनिट डिजिट, तो इसका Cube Root निकालेंगे जब, तो जो आंसर आएगा Cube Root आएगा उसके भी यूनिट डिजिट पर थ्री ही होगा। यहाँ पर देखिए सेवन है, सो थ्री हम डायरेक्टली लिख लेंगे, है कि नहीं? तो इसमें बस आपको क्या करना है, मेमोराइज करना है। तो step one is a part of memorization, more of memorization. तो आप मेमोराइज जितने ज़्यादा अच्छे से करेंगे उतने जल्दी आप कर पाएंगे। फोर का देखिए, फोर करेंगे तो यहाँ पर देखिए फोर आएगा हमेशा, फोर में कुछ चेंज नहीं होता, फोर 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 आता है तो डायरेक्ट आप फोर लिख सकते हैं यूनिट डिजिट पर। उसके बाद यदि फाइव आता है तो फाइव ही लिख सकते हैं, इसमें कोई चेंजिंग नहीं है। ओके, जैसे वन में चेंजिंग नहीं था, वन में कुछ नहीं हो रहा था, वन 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 सब आ रहा था, वैसे ही फोर आ रहा है, फाइव आ रहा है, सिक्स आ रहा है, सेवन में चेंज हो गया है, सेवन में थ्री आ रहा है। अपोजिट देखिए थ्री में आ रहा था सेवन, थ्री रह रहा था यदि यूनिट क्यूब यूनिट नंबर, तो क्यूब करने पर आ रहा था सेवन। यहाँ पर देखिए सेवन क्यूब करने पर थ्री आ रहा है, यहाँ पर देखिए सेवन क्यूब सेवन क्यूब करने पर क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है। हर जगह थ्री आएगा डेफिनेटली, ठीक है। तो देखिए एट क्यूब करने पर टू आ रहा है, अपोजिट ऑफ this one, मतलब टू क्यूब करने पर एट आ रहा था, यहाँ पर एट क्यूब करने पर टू आ रहा है यूनिट डिजिट, ठीक है। केवल फोकस करिए यूनिट डिजिट पर, क्योंकि हमें यूनिट डिजिट फाइंड करना है। इसके रिमेनिंग डिजिट्स को अभी छोड़ दीजिए, जो रिमेनिंग डिजिट्स होंगे वो भी फाइंड करेंगे, वो स्टेप नंबर टू है, ठीक है। ओके, तो एटीन क्यूब करेंगे तो जैसे कि यहाँ पे टू है तो यहाँ पर मिल गया एट, ठीक सिमिलरली वैसे आप फाइंड कर लेंगे। नाइन क्यूब करेंगे तो नाइन ही रहेगा, ठीक है। तो नाइन का, नाइन का, फाइव का, फोर का, थ्री का और वन का एकदम सेम रहता है। तो ये तो बहुत सिंपल है, आसान है याद करना, या सॉरी सिक्स का भी है, तो सिक्स का भी मतलब सेम रहता है। अच्छा टेन का भी सेम रहता है, मतलब कि जीरो जब रहेगा यूनिट्स प्लेस पर तो हमेशा जीरो आएगा, ये तो आपको पता ही है, है कि नहीं, डेफिनेटली पता है। तो इन सभी में देखिए जीरो आ रहा है। अब चलते हैं स्टेप नंबर टू, क्योंकि स्टेप नंबर वन समझ में आ गया यूनिट डिजिट कैसे निकालते हैं। आप केवल क्यूब कर लो वन से लेकर के नाइन तक के नंबर्स को और देखो कि कौन सा डिजिट आ रहा है। सिक्स आएगा तो इसका मतलब कि यूनिट्स प्लस पर क्या रखेंगे, सिक्स रखेंगे। फाइव आएगा क्यूब करने पर, मतलब कि फाइव आ रहा है उस नंबर में यूनिट डिजिट, तो मुझे फाइव रखेंगे पहला, पहला मतलब कि उसके आंसर में पहला डिजिट मतलब यूनिट्स डिजिट, ठीक है।
तो इसका मतलब कि यहाँ पर जो नंबर है उससे पता कर लेंगे कि आंसर में जो Cube Root आएगा उसका यूनिट्स प्लेस का डिजिट क्या होगा, राइट? क्लियर? ओके। अब हम चाहते हैं कि इस Cube Root में रिमेनिंग डिजिट्स को फाइंड कर लें। तो जो यहाँ पर रिमेनिंग डिजिट्स होंगे, हो सकता है कि वन डिजिट का नंबर हो, टू डिजिट का नंबर हो, थ्री डिजिट का नंबर हो, फोर डिजिट का नंबर हो, मतलब यहाँ पर कई सारे डिजिट का नंबर हो सकता है। अब वो रिमेनिंग डिजिट्स हम लोग सोच रहे हैं कि रिमेनिंग डिजिट्स कैसे फाइंड करेंगे। इसके लिए करना क्या है, स्टेप नंबर टू में जाना है। और स्टेप नंबर टू कहता क्या है, ये कहता है कि अब जो ये नंबर है इसमें लास्ट से आप जो है क्या कर रहे हैं, यहाँ पर Cube Root निकाल रहे हैं। क्यूब मतलब वन थर्ड। तो क्या करिए कि राइट साइड से, इस नंबर में राइट साइड से, मतलब यहाँ से थ्री डिजिट का ग्रुप बनाइए, मतलब कि unit digit, tens digit, hundreds digit, और इसको पूरी तरह से इग्नोर कर दीजिए। इग्नोर करने का मतलब कि भूल जाइए कि नंबर है इधर, ठीक है। और इसके बाद जो बचा हुआ यहाँ पर डिजिट है या फिर बचे हुए जो डिजिट से बनने वाला नंबर है इधर, वो नंबर पता कर लीजिए वो क्या है। और वो जो पता हो जाए तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल से ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा, राइट। तो let us take an example. तो हम कोई क्यूब ले लेते हैं, जैसे कि हम ले लेते हैं कोई बड़ा नंबर ले लेते हैं, let us नीचे से कुछ ले लेते हैं, ओके। हम ले लेते हैं यहाँ पर fourteen eight eight seven seven, fourteen eight eight seven seven. तो पहले स्टेप में क्या करते थे, देखते कि सेवन है क्या यहाँ पर। यहाँ पर देखिए यूनिट डिजिट क्या है, सेवन है। सेवन है तो किसके क्यूब में आता है, तो वन क्यूब में नहीं आता, टू क्यूब में नहीं आता, थ्री क्यूब में सेवन आता है। यस, सेवन आ गया, थ्री यहाँ पर रहेगा, मतलब यूनिट, यूनिट्स डिजिट फाइंड हो गया। लेकिन अब इसके बाद जो रिमेनिंग डिजिट्स हैं उसको फाइंड करना है। तो रिमेनिंग डिजिट्स को फाइंड करने के लिए मैंने बताया क्या कि यहाँ पर हम ग्रुपिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ फिर से एट एट सेवन सेवन। तो हम राइट साइड से क्या करते हैं, थ्री डिजिट का ग्रुपिंग बना लेते हैं और पूरी तरह से इसको भूल जाते हैं, मतलब कि इसको छोड़ दीजिए पूरी तरह से। जो बचे हुए डिजिट्स हैं केवल उसी से फाइंड हो जाएगा कि रिमेनिंग डिजिट्स क्या होंगे। तो यहाँ पर थ्री हो गया और रिमेनिंग डिजिट्स को फाइंड करना है, ठीक है, यही करना है। ओके, वन फोर्टी एट। अब चेक करना है कि वन फोर्टी एट जो नंबर है ये दो क्यूब्स के बीच में आता है, ठीक है। कौन से दो क्यूब्स के बीच में आता है आपको ये फाइंड करना है। मतलब क्या है इसका, मेरा कहने का मतलब है ये चीज़ दो क्यूब्स के बीच में आने का मतलब क्या, माने कि वन क्यूब और टू क्यूब के बीच में आता है क्या ये, वो नंबर, वो नंबर क्या था 148। तो 148 वन और एट के बीच में नहीं आता। वन और एट क्या है, वन क्यूब और टू क्यूब है, ठीक है। मतलब कि आपको दो क्यूब्स के बीच में देखना है कि 148 किसके बीच में आता है, 148। लेट अस चेक। देखिए यहाँ पर सिक्स क्यूब का, देखिए यहाँ पे 100, यहाँ पर तो 216 आ गया, छोड़ दीजिए इसको। फाइव क्यूब और सिक्स क्यूब देखिए इसके बीच में आएगा बिल्कुल। 125 और 216 के बीच में आता है क्या, 148। आपको ये फाइंड करना है। यदि दूसरे स्टेप में आपने ये फाइंड कर लिया कि ये किसके बीच में लाई करता है, तो रिमेनिंग जो डिजिट्स हैं आंसर में वो आपने फाइंड कर लिया, and that's it, you are clear. आपका आंसर क्या होगा। अब देखिए जब आप ये फाइंड कर लिए कि इन दोनों के बीच में आ रहा है, तो आपका जो रिमेनिंग डिजिट का आंसर होगा वो होगा फाइव। मतलब पहले वाला क्यूब, पहले वाले क्यूब जिसका कर रहे हैं वही होगा आंसर, मानी कि फाइव होगा वहाँ पे। रिमेनिंग डिजिट क्या होगा, फाइव होगा। इसका मतलब कि हम बस यहाँ रख देंगे फाइव, मतलब कि फिफ्टी थ्री का क्यूब करने पर मिलेगा इतना, या फिर हम कह सकते हैं कि fourteen lakh eight thousand eight hundred seventy seven का जो Cube Root होता है वो होता है फिफ्टी थ्री। कहने का मतलब है कि हमने लिया था फिफ्टी थ्री, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर मैंने किसका लिया था फिफ्टी थ्री। देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, फिफ्टी थ्री का क्यूब करने पर क्या मिला, fourteen lakh eight thousand eight hundred seventy seven, like right okay. Similarly आप किसी का फाइंड कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि आप इसका फाइंड करना चाहते हैं, ठीक है, यदि इसका फाइंड करना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फोर है ना, फोर है तो यहाँ पे फोर आएगा ही आएगा, तो फोर आ गया ऑलरेडी। अब सिक्स लाना है तो इसके लिए क्या करना है, सेकेंड स्टेप राइट साइड से थ्री डिजिट का ग्रुप बना करके इग्नोर कर दीजिए, और जो बचा हुआ डिजिट का नंबर है मतलब 262, देखिए कि किसके किसके किस किस क्यूब के बीच में आता है, तो क्या है 262 है, तो 262 यहाँ पर देख सकते हैं आप। देखिए 262 इसके बीच में आता है, मैंने 216 और 343 के बीच में 262, जब इसके बीच में आता है तो इसके ऊपर वाले नंबर को ले लेंगे, मीन सिक्स हो जाएगा आपका सेकेंड जो रिमेनिंग डिजिट्स हैं, तो सिक्स ही तो यहाँ पर था, ठीक है, सिक्स ही तो यहाँ पे था, देख रहे हैं 262 है तो यहाँ देखिए सिक्स आया है यहाँ पे बिल्कुल। तो ऐसे करके आप किसी भी नंबर का क्यूब निकाल सकते हैं। बस प्रॉब्लम ये है इसमें आपको कुछ याद करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा याद, आपको ये याद होना चाहिए वन से लेकर टेन तक या फिर वन से लेकर के ट्वेंटी तक के क्यूब, और एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि वन से ट्वेंटी के क्यूब नंबर क्या है। मतलब ये पता होना चाहिए सेवन क्यूब का वैल्यू होता है थ्री फोर्टी थ्री, तभी तो आप कंपेयर कर सकते हैं कि रिमेनिंग डिजिट्स किसके बीच में लाई करता है, किसके बीच में वो लाई करेगा जो रिमेनिंग डिजिट होगा तीन को कैंसिल करने के बाद। तो जितने ज़्यादा बड़ा नंबर रहेगा ठीक है, मतलब मान लीजिए कि ट्वेल्व डिजिट का क्यूब है, Cube Root निकालना है, कोई नंबर है ट्वेल्व डिजिट का, फिफ्टीन डिजिट का, तो उतने ही मतलब क्यूब के आपके नंबर्स याद होने चाहिए। जैसे कि वन से थर्टी, वन से हंड्रेड तक यदि याद रहेगा तो आप नाइन, नाइन डिजिट का नंबर का क्यूब भी निकाल सकते हैं बड़ी आसानी से, केवल देख करके बता सकते हैं कि ये होगा। बस आपको जितने ज़्यादा क्यूब याद रहेंगे उतना ही आसान रहेगा। मतलब ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हुआ है कि नहीं, मतलब आसान है लेकिन कब, जब आपको क्यूब याद है। याद कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर एटलीस्ट ट्वेंटी तक तो याद होना चाहिए। यदि जीरो से लेकर के ट्वेंटी तक क्यूब याद है तो आप इस मेथड से Cube Root निकालना एकदम चुटकियों में कर सकते हैं फटाफट। ओके, मुझे आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये कैसे करेंगे। यदि आपको अच्छा लगा और सोल्यूशन अच्छा लगा बिल्कुल, तो एक बार लाइक तो बनता ही है और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much for watching, bye.